हेलो वेलकम बैक टू माई चैनल करियर पॉइंट फो यू और आज की वीडियो में काफी अची अच्छी आपके लेके आए हैं आपके लिए लेके आए हैं गूगल और माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से ठीक है सबसे अच्छी बात इसमें यह है ना कि इसमें कोई भी प्रैसा मत अच्छी बात इसमें के लिए कहीं बेंशन नहीं है तो लिंक एक्सपार होने से पहले अप्लाइक करते हैं तो सारी डिसक्स करेंगे लेकिंट जग आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया अगर किसी दिन भी आती तो अभी रिजंट की हमारी वीडियो से अगर आप सब्सक्राइब करते हैं अगर आपने किसी भी कंपनी में अपलाइक या उसकी भी अपडेट हमारे पास है तो एक बार हमारे चैनल पर गोती हूँ हो सकते हो ठीक है तो चलो आपने टॉबिक स्टार्ट करते हैं जो मेरे को लग रहे है ना गूगल की तरफ से जो आई है आप सभी के लिए तो मैं सबसे पहले चलता हूं पोजीशन रिस्पॉंसिबिल्टी से पहले मिनिमम क्वालिफिकेशन बैटिक है तो यहां पर आप देख पार हो वी बीटेक इंफरमेशन टेकनोलोजी और कम्प्य होना चाहिए ठीक है और दूसरा आपके एक्सलेंट कम्यूनिकेशन के लिए होने चाहिए और जीरो से लेके डेर्ट साल तक एक्सपीरेंस है तो अपलाई कर सकते हैं अब बात करते हैं प्रेफर्ट क्वालिफिकेशन मजब की टेकनोलोजी की आपको नॉलिज होनी ठीक है और मजब की टेकनोलोजी की तो बेसिक नॉलिज तो अब इंजिनियर बैक्ग्राउंड से हो चाहिए बीसी या बीसी में कंप्यूटर बैक्ग्राउंड से हो तो ठीक है बागी यह है और रोल्स ऑन रिस्पोंसिबिलिटी की अगर बात करते हैं जाला कोश यहां पर सब्सक्राइब करने के लिए और इसमें अपलाइक करने के लिए आपको सब्सक्राइब करने के लिए आपको कोशी नहीं करना आपको एक चैनल पर अप्लाइब करेगा और वहां पर अपलाइक कर सकते हैं तो यह है दो चाहिए गोगल होगा चाहिए आपका माइप्रोसप्ट जिसमें भी आप अलिजिबल हो तो दोनों में जैस्ट आपको इंजीनेर हो चाहिए आप इंजीनेर हो तुकि गूगल में भी देख सकते हो और माइक्रसावट में ठीक है और 23 है आपको माइक्रसावट पर गूगल में तो आपका एक दीस लेके 23 किसी बीच हो तो अपलाइक खाशकते हैं कि वहां पर मैंशन नहीं किया गया है